नूर बसाइन आखियों में तेरा कब हुई तेरे मैं रब जाने मेरा रंग दिया तेरे इश्क नियू हो गया मैं तू ही तू रंग दूडे कैसा है चाहाया सुनियारा सुनियारा मैं जानता हूँ मैंने तुम्हारी घरवालों को पायूस किया है शाइड मैंने दोस्ती में खयानत किया है लेकिन अनिसली तलाल मैं मजीद खुद को और तुम्हें दोके में नहीं रख सकते क्या हुआ कहां जा रहे हैं जहन्दम पे जा रहा हूं हर वक मेरे सर पे सवार मुत राकरो क्या आखर कपड़े के अमुफ बट रहे थे जो तुम लोग इतने गाफिल हो चके थे एक बच्चे का ध्यान ही रख सेके तुम लोग दिल तोरना बहुत आसान होता है दिल तूटने के साथ इंसान की अख़ाइशाद में बिगड़ जाते हैं अब दिल तोरने वालेको इसके अख़ाइशाद में उत्ता है पहले, अच्छे तरीके से तुम्हाई लुक्सुत्यों होगी? उसके बाद मेरी. यह क्या बखवास है? तुम्हें पता है मुझे इस तरह का मजाग फजूल किसम का बिल्को पसंद नहीं है? लाली, तुम अच्छी तरह जानती हो फजूल तो क्या है? मैं मजाग भी बहुत कम करता हूँ. जो तुमसे मैं पूछहिए ना मुझे उसका जवाब सी तरह से देदो. तुम्हारी बाद का जवाब मैं देची को हुझ लाली. यार तलाल! मैंने तुम्हारी सारी बते मानिय है, यहां तक के निखा भी करा लिया मैंन! तो अगर निकाह कर लिए तो उसके बाद रुखसत ही नहीं करनी क्या? यार जल्दी किस बात की है, हो जाएगे उस अदी रोशाना कि सारी जिन्दगी तुमसे बाबस्ता है तुम्हारे साथ मनसूब है उसका नाम उसका भी खुशिओं पर हक है यार इसे तो उसके एमोशन के साथ ना केलो तलाल मेरी बात सुनो तलाल यकीन करो वो तुम्हारी जिंदगी में रंग भडे की तुम्हारी सारी तकावण समेट लेगी तुम्हारी जिंदगी को मुकमल कर देगी लाली, अगर यह भात मैं तुमसे भी कहूं, कि कोई ऐसा है जो कि तुम्हारी तकन समेट सकता है, तुम्हारी जंदेकी में खुशियां बेकिर सकता है, तुम्हें मुकम्मल कर सकता है, तो? तो तुम क्या मुझे यहां पर दूसरी शादी के लिए कंविंस करने की कोशिश कर रहे हो? इसमें हर्ची क्या है लाली? मुझे कोई इस बारे में बात नहीं करनी, एक लवज ना सुनू में तुम्हारे मूझ से. जो तुम से पूछ रही हूं, मुझे उस बात का जवाब दो. अम्मी परिशान है तुम्हारे लिए है? अम्मी की फिकर करने की जूरत तुम्हें नहीं है. यह मेरा और अम्मी का मामला है, हम दोनों आपस में खुद बात कर लेंगे. और तुम भी एक बात याद रखना, मैं बहुत महबबत करती हूं रोशाना से. उसकी आँख में एक आंसु भी बरदाश्ट नहीं कर सकती है. तुम्हें मुस्तफा जितना कौन चाहेगा लाली, वो तो वक्से लमा लमा समेट कर तुम तक पहुंचा है. उसे बाजी मैं हाने नहीं दूगा. यहाँ, यहाँ, वो तुम्हें नहीं करी बात उससे, मैं नहीं करी बात उससे. यसे मेरी बात को ना वो सीरियस नहीं देता, आप कुछ करें, आपकी सुन भी लेगा. अच्छा ठीक है, मैं खुद कर लोंगे उससे बाद. आज वारिश होगे, बौसम बहुत अच्छा हो रहा है. अच्छा. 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 सेफी. सेफी. इतना प्यारा मौसम हो रहा है, बाहर आप क्या यह बोर काम लेके बैठ गए हैं? तब इस मौसम में और क्या करूँ? खुबसूरत मौसम को खुबसूरत अरीके से नजोई करना चाहिए. मेरी काइनाद की सारी खुबसूरती तो इसी कमरे में बनता है, तो मैं बाहर जाके क्या नजोई करूँ? वैसे भी. कहते हैं, मौसम तो दिल में होती. कमरे में बैठकर भी दिल बे लाया जा सकते हैं. यह अपने फलसफे जो है आप अपने पास ही रख लें. सेपी बाहर चले ना, दिखे कितना अच्छा मौसम हो रहा है. वैसे एक बात तो सच है. यह बाहर का मौसम मुझे फैसिनेट करे न करे. तुमारे दिल का और मेरे दिल का मौसम जुड़ा होगा. तुम हस्ती हो तो दिल हस पड़ता है. तुम महकती हो तो मेरा पूर पूर महक उड़ता है. पिल्कुल छूट. सच. छूट. पिल्कुल छूट. अगर इस सच होता न सेफ, तो आज भी तुम हमारे साथ होते हैं. युम मुझे और अरयान को इन हालात में ऐसे छोड़के न जाते हैं. मुझे करने वाले तुम बुरे से बुरे वक्त में भी तुस्ट्रे का साथ देते हैं. संचौता कर लेते हैं. मुझे की लोग को नीचे कर देते हैं. युम फुक मार के बुझान ही देते हैं मुझे के दिये को. रंग तूने कैसा है चरहाया, सुनियारा, सुनियारा, सुनियारा. बीजन, मैं सोच रहा था कि शहबाद आरा है उसके साथ इसलामबाद चला जाओं. पिंडी में भी बहुत सारे काम हैं जो देखने हैं मुझे. खुद देख लेगा, शहबाद. तुमने पाकिस्तान वापस आके अपने आपको कामों में उल्चा लिया है. ना तुमने कोई मेरी बात सुनाई जेती है और ना तुम कोई जवाब देते हो. पीजन, मैं आपकी किसी भी बात का क्या जवाब दू? नहीं है मेरे पास किसी भी सवाल का जवाब. मैं खुद इतना उल्चा हुआ हूँ, मेरे सामने कोई रास्ता वाज़ नहीं है. तुम बुजदिल होता है भी बुजदिल. पेले भी तुमने लाला रुक कोया है. और अब उसे बेखबर रखके दुबारा कोना चाहते हो. पीजन, आपको क्या लगता है? अब जाए लाला रुक के पास जाओ और वोडोखाय को तुम अब चाहते हैं लाला रुक मेरे तुम से. नहीं पीजन, शएध अब सही कहा है कि मैं बुजदिल हो गया हूँ अब. अब तो वो अर्जार्थ है फैसला लेने में. तुम कहो तो मैं उससे खुद बात करूँ आप ऐसा कोई काम नहीं करेंगी वो नाराज हो जाएगी और आप जानती है मैं कि मुझे रूठो को मनाने का ढंग कभी भी नहीं आया पीजान शायद मैं वाकई खौफ सदा हो गया तो क्या लाला रुख को दुबारा खौने का होसला है तुम मैं? नहीं बीजा मुझ में लाला रुख को खौने का होसला नहीं बीजान मेरा दिल कहता है कि उस पर सिर्फ मेरा हक है कहने का होसला नहीं है क्या करूँ? जीतेरो वीटा, जीतेरो मुझ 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 नहीं बीजान में तुम से भी कहूँ कि कोई ऐसा है जो कि तुमारी तकन समेट सकता है तुमारी जिंदेगी में खुश्यां बखेर सकता है तुमें मुकमल कर सकता है तो तुम तुम भी इसके फजूल जिस बाक से आगा थे तभी तुम मुझ इसके हक दलाया ले रहे थे आपके आपके आने का? मेरे ख्याल में आप सब कुछ सुन चुकी हैं ना? अब मजीद किसी वजाहत की जरूरत नहीं रही है बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप अब वाकई किसी वजाहत की कोई जरूरत नहीं है मुझे सही का वजाहतों और सराहतों की जरूरत तो वहां पर पढ़ती है जहां मुहबबत के नाम पर धोका दिया जा रहा हूँ I'm sorry Lali मुझे अपने जजबात और थरीका इज़ार पर कोई शर्मिंदगी नहीं यह जजबात मेरक कुल असासा है जाएद मेरे जीने का असल जवाज भी यही है यह यह समझ ले कि यह जजबात अगर मुझे से चीन लिया जाए तो मैं वीरान खंडर हूँ और कुछ भी नहीं मैंने आपको अपने जजबात से बेख़बर लगखा लगन उसकी सिर्फ एक वज़ा थी कि मेरे सामने धुन थी हर सिंप में धुन थी सिर्फ कोई रास्ता वाज़ नहीं था मेरे लिए शॉट आप जस शॉट आप मैं अपने रवये पर शर्मिंदा हूँ पहलाल अपने जजबात पर नहीं हूँ मुस्तफा आपको किसने हग दिया है मेरे बारे में ऐसे जजबात और ऐसे खयालात रखने का अपने जबात रखने के शर्म आनी चाहिए आपको अपनी सोच पर आप किसी को चाहने और चाहे जाने की ख्वाहिश से महरूम तो नहीं कर सकती अग्या अग्यूप में सौलगता इंसान चाहों की तलाश में है कि आपकी चाहन नहीं बन सकती हूँ आपको अपने जजबात पर कंट्रोल रखना चाहिए क्योंकि इसके आगे कोई मन्जिल नहीं है क्योंकि आपका हूँhst aster क्योंकि आपका हूँच nut क्या करती हो तुम, द्यान से चला करो ना, दोहा दो प्लीज आप अंदर से बानो और लाली या आंटी को बला दे मुझसे नहीं खड़ा हुआ जा रहा उठो जलो शामाश इसे नहीं चला जा रहा पिछा हिम्मत तो को ना उठो क्या हो गया रोश्णी? कैसे गिर गई बेटा? अप्पो तुम्हारा ध्यान की दर था अर बानो तुमने जब धोया था तो उसको खुश्क नहीं कर सकते थी शाहिए लेकर आओ वाइपर, साफ करो तुम तोना मिलके शीले के जाए मैरे से लेकर आओ तो अच्छा बिटा, किदे दिखके चलती हो तुम्हे तो खुदा का लाक लाक शुकर अदा करना चाहिए कि तुम्हारा नहीं पिसले वरना जमीन पर गरती वो क्या कहते हैं कि टेरसे गिरे और जमीन पर लिप्टे ऐसा कभी हो सकता है कि आप फजूल बात ना करें हर वक्त तुम्हारा बीच पे बोलना जरूरी नहीं होता ऐसे तुम्हें डरने की क्या जरूरत है कि तुम्हें मुल्के मायानाज सर्जन तुम्हार साथ मोचा होती है अब डिर रही तिम उन मायानाज सर्जन की वज़ा से ही गिरियों मैं इसकी बोलने के जाका यदत इसकी बाते सुनने क 있다 नहीं आया पड़ा तुम मुझे बिताओ, तुम्हाली मैं दूद में हल्दी मिला के ले हो, थोड़ा जीब होगा लेकिन पीलो ठीक हो जाएगा दर्द लाली, आम सॉरी, आप हमेशा यह ही करती है में लिए कोई बात ने लाली बाजी, आयान रो रहे हैं अब क्या हुआ है उसे? मुस्तवाई उनको छोड़के चले गए, इसलिए रो रहे है देखा है अब इसलिए मैं हर एरे के साथ ना जाने नहीं देती बच्चों को आदत पर जाते है यार फिर हर किसी के साथ उनको जाना होता है बाहर अब नही मैने जाने देना तो क्या है अब नही मैने निकल ले देना उसके साथ कहा है अब वो? आ रही है, मैं तुम्हें ले दूद भी लाती हूँ असे रोशनी, यह हादसा दूसरी बार हुगा है तुम्हें साथ तुम्हें बड़े मज़े आरे खैर मज़े तो मुझे नहीं आरे लेकिन मैं एक बात सोच रहा हूँ के अगर रुखसती के वक्त तुम फिसल गई तू? मजनू बना वही जिसे पत्थर पड़े कमर खैर, पत्थर तो नहीं पड़े तक की से गुजारा हो गया बचत हो गई ये, इसको देदे ना अरे, ऐसे कैसे सर्जन साहब बात तो सुनिये, आप ऐसी भी क्या बेरुखी वैसे, आप आई ही गए हैं तो अपने मरीजे हिज्र का मौयना ही करते जाए मैंने सुना है कि मसीहा को देखकर मरीज की आदी तकलिफ दूर हो जाते है मुझे लगता है मुझे देखके इसके तिवियत मसीद बेगड़ जाएगी इस्तिक्बाल पर कुछ ऐसा ही हुआ मेरा दिलबरदाश्टा होने की कोई ज़रूरत नहीं है यह निशाना तो मुझ पर दागा गया था भाई आपकी राह में तो फूल निशाबर करने का प्रोग्राम था बस क्या करें मौका यवारदात पर मेरा मजब है कि हसीन मौका पर फूल दस्याबना थे इसलिए देख लो इसी बात का अफसो सो रहे से खरम प्लीज खर इस तरह की निशाने वाजी से परहेस करना चाहिए खास तोर पर जबाब कर निशाना इतना खराब हो यह तो तक्या था बच्चत होगी मेरी हाई हाई माराजो तुने फूल वो पत्थर से कम नहीं हुआ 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 कालना हुआ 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 यह आपकी च्छाओन नहीं बन सकती हूँ आपको अपने जजबात पर कंट्रोल रखना चाहिए क्योंकि इसके आगी कोई मंजिल नहीं हुआ ओ मेरे खुदाया क्यों रुला दिया मैंने इसको मुस्तुफांकाज क्या हालने आपके ठीको चलो आइस्ट्रीम खाने चलते हैं यह चले अयान अयान audition गो डुस्सके, तयो है वागश मुझे भीजा यह देकि क्योंकि मैं कहाए हू मैं कर बूछने ही अपको पूछने ही बताओ आपको एक्स्यूज मी यह अयंन के ầette बच्चो तो कुशने का थाइम उपकरर नी शुरर नी होता मुझे ये गटिया कोशिश करने की क्या जरूवत है? अलबता आप जो कोशिशे कर रहे हैं आयान को अपनी सीड़ी बनाने की ये बहुत ही गटिया सोच है और मैं आपको बताती चलूँ कि ऐसा कुछ नहीं होने लगा जो आप जा रहे हैं वाट? पता है ये ने क्या हो गे आज कल? कसी बच्चे की दश्मीने देख ते रहते हैं मूबाइल में चलो, अलला तूमें भी बच्चा देगा तुम परिशान क्यों होती हो किसी खास बच्चे की तसवीर देखते हैं कौ से बच्चे की? मुझे क्या पता? मगर काफी मगण हो जाते हैं देखने में अरे नहीं, वो ऐसे किसी बच्चे की तस्वीर देखता होगा आज कल बड़े खुबसूरत बच्चों की तस्वीरे आती हैं मॉबाइल पर मुझे लगता है लाला रुख के बेटे की हैं मेरा मतलब है शायद अपने बेटे की तस्वीर देखते हैं अयान की? मुझे कभी-कभी ऐसा लगता है अम्मी कि मुझे इनकी जिंदगी से निकल जाना चाहिए मैं बहुती कोई बेकार सी चीज हूँ उनकी नजर में देखो सुबई घर बस्ते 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 है वक्त लगता है दिवार भी एक दिन में नहीं बनती यह तो फिर घर है वह तरहीं कितना वक्त लगेगा शायद सारी उमारी निकल जाएगी यह आयान की तस्वीरे कहां से आ गए उसके पास कहीं लाला रुख तो नहीं पीज रही उसे अब कोई नया मसला ना खड़ा हो जाए कम बखत मारा चान को रोग ही लग गया है आपको हर वक्त याद करते रहते तो उनका बस नचले के तक कभी यह पीजे कुमा दे ताने तुमने यह सब बताने के लिए मुझे कॉल किये बीजा अनका फून था मुस्तफा के रिष्टे की बात कर रहें थी लाला रुख के लिए सब्सक्राइब हमाँ, तानिया, तानिया, मैं तुम्हारे फोण का इंतजार करें था तुमने मुझे कॉल क्यूं नहीं की? सॉरी वह मैं आज पूरा दिन बिज़ी थी और हावी में घर पे था, इसलिए मैं फॉन नहीं कर पाई भी मैं लाला रुख को कॉल करने की बात कर रही हूँ मैं भी उसे की बात कर रही हूँ तु तानिया कहो ना, उसे वो आयान से मेरी बात करा है जद बाजी की ज़रुएत नहीं है इस तरह अगर मिंथे भार भार फोन करूँगी अगर मैं उसे भार पार फोन करूँगी तो मेरी फोन उठाना बंद कर देगी मैं आह सते हसते उसको घेरूँगी अच्छा ठीक है तुम तुम कल ही बात करो प्लीज मेरी आयान से बात कराओ मेरी मुलाकात कराओ हाँ हाँ ठीक है अभी मैं फोन रख रही हूँ अब आथ सुने आइंदा इस टाइम पर फोन मत कीजिएगा जब स्पेशली हारून घर पे हो तुम्हें बड़ा शॉक है मेरी जासूसी करने का नहीं वो मैं चाय का पूछने आई थी आप पिएंगे ले आप जी तुम्हें अफतों के साथ भेज कर किस बात का बदल लिया है तुम्हें दुचारत है अपने मंगेतर को गुमाना आइस-क्रीम कहलाना मुझे अपनी मंगेतर को गुमाने का शॉक था किसी की मन्कुहा को नहीं तो ये एहसान मुझपे है या फिर मेरी मन्कुहा पर अगर देखा जाए तो बिलावास्ता तुमपर ही कर रहा हूँ क्योंके तुम्हारी मन्कुहा की बोरियत दूर करा था मैं वह इस घर में फालतू टाइम भी तुम्हारे पास ही होता है ना चोल्डर हम वह जरा बाहर जारे हैं, हा ह्... षबसेफर्प हम मैं इस भी सात लेके जाते हैं चोलो हमारे साथ अरे इधर अगो जै जा रहा हो एी अन इसको कहा लेकर जा रहहे हो क्यों हम भी इसे सात कुनी ने ली जा सकते न? इसे इसलिए नहीं लेके जा सकते बाहर क्योंकि बच्चों का हर वक बाहर निकलना ठीक नहीं होता आदते खर आप उचाती है उनकी देखो वक्त रसूल की पाबंदी अच्छा होता है लेकिन कभी कभार थोड़ी बे असूली भी जाइस है अच्छा है दिल के साथ रहे पासबाने अकल लेकिन कभी कभार इसे तनहा भी छोड़ी है पुरम तुम चुपी रहो तो बहतर है तुम्हे कुछ नहीं पता उसकी पहले ही इतनी आदते बिगड़ी है मैंने इसकी आते बिगड़ी देखी है नहीं लाली तुम्हे इसले नहीं पता कि तुम हर वक्त उसके साथ नहीं होते है मैं होती हूँ मुझे पता उसमें क्या चेंजिस आ रहे है और मैंने के दिया तो हो कहीं नहीं जाएगा कमान आयान, we have to go जानो मेरी वज़ा से लाला रुख को कोई तक्लीफ पहुंचे यह मुझे गवारा नहीं है I guess वो आयान के लिए ना ओवर संसिटिव है लेकिन अयान के फुचर के लिए उसे कोईने कोई स्टप तो लेना पड़ेगा अब यह ना सही तो बात बहुत तो अब आभी क्यों नहीं मेरे ख्याल में मुझे भी यहां से चले जाना चाहिए उसे सोचने का कुछ टाइम गो जान से को कि वह में इसे बात करें एक फॉर्मल प्रपोसल लाएगा तो पर मैंकोई ने कोई स्टप दे सको यह ज़रूरी है, मुस्तफा चाहरो, क्याच करो, क्याच करो आहा, वेरी नाइस अब मुझे क्याच करवा, जल्दी से अयान, एक और गेम से खाऊ, इतिरा आओ, इतिरा आओ, यह दिखो ऐसे करके न इसको, वान, टू, थी, पोर, फाइख, सेविए, एट, नाइट, नाइट, चलो, अब आप करो, यह लिए जल्दी से करो, पकेट के लिए बाग के बाग के बाग के हाँ, आप चलो, लेट स्टार्ट, बाजी आपका फोन है, पेड़ा फोन, हलो, अलो, लाररोख कैसे हैं आप, इसका धियान रखना, तुम क्यों कॉल करती हो मुझे आप, रिष्टा ही क्या रहेगे तुम्हारा मुझ से, आपसे ना से, आयान से तो है ना, बस उससे बात कर करने का तलचा रहा था, सो गया हो, चले, कोई बात नी, आप ही से बात कर लाती हूं, इन फजूल बातों का कोई फाइदा निया तानिया, मैं अपना माजी भुला नहीं पाई हूं अब तक, हाँ, माजी तो हम सब के लिए ऐसी हाद बन के रह गया, अच्छा, तुम्हारे तुम्हारे भाई के लिए क्यों याद रह जाएगी, वो तो अपनी नई जिन्दगी नहीं शुरू कर चुके अब, कहने को तो शुरू कर चुके है, मगर शायद ऐसा नहीं है, और मैं, मैं ऐसासे नदामत से अभी तक निकल नहीं पाई, आपके साथ किये कही जयातिया, य हमारी इन सारी बातों कोई असर नहीं हो रहा मच पतानिया, और रही बात हमारे माजी की, तो वो सब में अपनी किसमत का लिखा समझ के भुला भी चुकी है, सैफी से भी कोई शिकायत नहीं है, मुझे, यह आपकी बढ़ाई है, लाला रो, सैफी भाई को पता चलगा कि अच्छा, तो तुम अभी भी अपनी भाई की खुश्या ही तलाश कर रही हो, हाँ, मेरे बस में हो तुमें अपने भाई को सारी खुश्या लुटातों जो मैंने उन से चीनी है, वो बदल गए हैं डाला रो, पहने जैसे नहीं रहे, वो आपको छोड़ कर खुश नहीं है, और सिब होई को उपना कर में वो तनाए, आपको हर वक्त याद करते रहते, तो उनका बस नचले के वक्त कभी यह पीछे गुमा दे, ताने तुमने ये सब बाते बताने के लिए मुझे कॉल किये, मुझे कॉल किये, मुझे सूरी, आइंदा मुझे कॉल मत करना, तुरी महर अलो, क्या कहुते है, नहीं, कब मिलने देगी, वह मुझे आयान से, फिलहाल तो नराज हो रही थी, कह रही थी क्या आइंदा मुझे कॉल मत करना, लेकिन मैं एक पार शरूर मिलूगी उनसे, नहीं, मैं खुद उससे बात करूँगा, आयान मेरा बेटा है, उसे मिलना मेरने का मैं हक रखता हूँ, सेवी भाई प्लीज, ऐसे हिमाकत मत कीजिएगा, ऐसे बनती बात बिगड़ जाएगी, बात बनी ही कवे भाई, बनने में अब वक्त लगेगा, मैं मिलूगी आयान के लिए गिफ्ट्स वगरा ले जाओंगे आपकी तरफ से, अच्छा ठीक है तुम्हारा तो इसलामबाद जाने का प्रोग्राम था, वहां से होकर वापस थाना थे तुम्हें? जी, यही प्रोग्राम था भीजान, फिर ख्याल आया क्या आपकेली हो जाती हैं, तो इसलिए आ गया बहुत ख्याल है तुम्हें मेरा और मेरी तनहाई का अब अगर मेरी बात कर यकिन ना करें भीजान तो मैं क्या कर सकता हूँ? तुम्हें कुछ भी कहो ना, मैं आपनी सुनने मली मैंने अपनी तनहाई का हल सोच लिया है और बहुत जल्द उस पे अमल करने वाली हूँ है खैर तुम्हें भीजान, आपके रादे कुछ ठीक नी लग रग रग मैं भीजा बहुत जल्दी हो गई उसको इस अवैली मिलाने की मैं तो बस तुम्हें कुछ रखो, मैं राफ्या को फोन करने लगी लगी कुछ ज्यादे जल्दी नी कर रही जाना अब नी करूंगी तो कब करूंगी मैंने जो अब करना है उसमें नाम तेरा मश्वरा लेना ह और ना तेरी राय लेनी है मुझे बस मैंने जो करना है मैं कर लूंगी वैसे भी मैंने तलाल से कह दिया है कि मैंना अली को अपनी बहु बनाना चाहती हूँ सेफ भाई खुश नहीं है वो बदल गए है नाला रो पहने जैसे नहीं रहे मेरे बस में तुम्हें अपने भाई को सारी खुश्या लुटा तो जो मैंने उन से चीनी है तूसरों की खुश्या चीनने वाले खुद कभी खुश नहीं रह सकता है मैं आपके दुख समेटने आया हूँ लाली मैंने आपको अपने जजबात से बेखाबर रखा लेकिन उसकी सिर्फ एक बज़ा थी के मेरे सामने धुन्द थी हर सिंप में धुन्द थी सिर्फ कोई रास्ता वाज़ नहीं था मेरे लिए लाली तुम्हारी ये इंतहा पसंद सोच आयान के लिए बहुत मुकसान दे होगी उसकी तड़ब को समझो अगर वो मुस्तिफा की तरफ खिचा चला जा रहा है तो ये उसकी फित्री खाइश है उसे बाप की मुख्बत की तलाश है नहीं किसी की जरूद से मैं अपने बीचे के लिए के लिए काफी है किसी की भी जरूद नहीं हमें हलाओ कहिए मिजज कैसे हैं यगीन बेहद मसरूर और खुश होंगी आप सब्सक्राइब बहुत खुश हो बलके अब तो और भी ज़्याद आप चले जो गए इसलिए तो मैं चला आया वहाँ आपको अंदाजा नहीं है कि आपको ज्यादा से ज्यादा खुशी देकर मुझे कितनी खुशी होती यह मैं आपको बता नहीं सकता अच्छा तो फिर आप ऐसा करें कि मुझे थोड़ी कुछ यॉट हो आएंदा कभी भी मुझे कॉल या मेसेज ना तो कोशिश करें कि आप किसी भी तरीके से मुझे कॉंट्राइब ने ने खैर इतनी खुशी भी मैं नहीं दे सकता कुछ तो खैर अपने लिए भी बशा कर और वैसे भी मैं अपना हिसे किसी को देने का आदी नहीं हूँ यही कहने के लिए क्या कॉल किया आप दिमचे नहीं अच्छी आपकी खुशी को महसूस करने के लिए फोन किया था मैंने लेकिन मुझे अदाजा हो रहा है आपको? तो स्यादा खुश नहीं है, येकिने मेरी कमी को महसूस कर रही हैंगी अभूमन आप जैसे मर्दों को ऐसी कुछ फेमिया होती है चले हम तही दस्त लोगों के लिए इतना ही काफी है खाब औ ख्याल हमें अड़ाएं फिरते रहते हैं आप हमें यहीं फिजाओं में रहने दीजिए, आपको क्या जाता है? हर शक्सी मुस्तवा साहब अपनी खाबों के यालों के फिजा में रहना चाहते हूं अगर मैं कहूं आप से कि मैं भी अपनी खाबों के ही फिजा में रहना चाहते हूं इसा नहीं है. इस गलत है. मैं बहुत कुछ्छ मुझा और अपनी मर्जी से जिन्दगी गुसार रहे हैं. मैं आप से आपनी बार किया ते हुआ है. आप अपनी एनरजी और अपना वक्त नहीं और जाया देए. यहां कोई फाइदा नहीं हो लेगा. सखुमय सारे, दर्द शक्ता, सहनाय ओखा. अब ठीक है? यहां. तुम्हें आप अकेली क्या कर रहे हुआ? यह शायद अकेले पंद से फासिनेटों वरी है. ने, मैं लाली के विरा से परिशान है. लालीया यान के देवित को लेके कफी परिशान है. हाँ, कफी परिशान है. तलाल, आप आयान को चेक कर लेते हैं? वो आयान को लेके एक चाइल स्पेश्लिस के पास गई विए. और मैं चाइल स्पेश्लिस हो नहीं. मैं तो शायद एक हाट स्पेश्लिस के नहीं. यह जिस पाती तरीकों से तेलों पर चोड़ने का तरीका आता नहीं मुझे. और आम, वैसे भी एक हकीकत पसंद इंसान को लोग संदल और सफाकी समझते हैं. खैर राम, तुम जानती हूँ लाली क्यों परिशान है? लाली कुछ बताते ही नहीं मुझे. और आप शायद इस काबल ही नहीं समझते हैं मुझे. सोचना अच्छी बात है लेकिन ज्यादा सोचना नुकसान दे होता है. खैर मैं तुम बताने वाला था. मुस्तफा लाली से शादी करना चाहता है. और मैं इस बात से रज़ा मन दो. इसी वज़ा से लाली मुझे से खफा है. यह तो खुशी की बात है. इसमें खफा होने के तो कोई बात नहीं? यही तो लाली को मेरी बात समझ मैं नहीं हा रही. क्या तुम समझा सकती है उसको? हाँ जरूर, क्यो नहीं? सोच लो कहीं तुमसे अनराज ना हो जाएवा. बेफिकर रहे हैं, खुलूस दिल से की गई कोशिच से तालोकात खराब नहीं होता है. और खुलूस से बढ़ाएवे हाथ को थाम देना ही अकल मन दिये. कभी कबार लोग खुलूस दिल को समझ नहीं सेते हैं. अपनी तरफ से कोशिच जूरूर करना है. चलता हूं. अबाएवेश. क्या जरूरती तुम्हें इतना सब कुछ लेकर आने की? मैंने तो कुछ भी नहीं खरीदा है. यह सारी चीजे ना आप पाक नहीं खरीदी हैं. मैंने बस यह शॉल खरीदी है. देखाओ. यह देखाओ. तलाद मामू का है? खुरम मामू दोनों नजर नहीं आ रहे. वो उसकी खुरम की कॉल आई थी. मुझे अभी कहते है रास्ते में वो. सुनो. तुम आज हमारे साथ ही रुक रही हो ना रात को? नहीं, मैं आज रात मही रुकूंगी. क्यों? अरे यह कहां रुकेगी? इसके जाने से शैला बिलकुल अकेली हो जाती है. शैला तो कहलती कि हनी और आफी के जाने से घर बिलकुल सुना हो जाता है. अब इसे कहां आने देगी वो? अच्छा है ना? जरा अपना घर बार संभाले यह? हाँ, अब आपको किदर मेरी कदर? रोष्णी जो आगी है. वैसे रोष्णी है किदर? वैसे रोष्णी है किदर? किचिन में होगी. मैं इसे मिलकर आता हूँ. जादू. चीजे समेट लो. इतना कुछ लिए आती है यह भी हद है वैसे. सेज में तो बच्चों को पता भी नहीं चलता. जी, जी, अच्छी. जी, अच्छा. खुदहाफेज. बीजांग का फुन था, मुस्तफा की रिष्टे की बात कर रहें थी लाला रुख के लिए. मैंने सुचा लाली के लिए गुल्दस्ता बना कर देते हैं उंको. ऐसे भी फूनों का अच्छा पड़ता है. तो यह ट्राएं तुम मुझ पर भी कर सकते थे. बीजान मुझे डर लगता है. वो रूट जाएगी, बुरी तरह. भाई यह तुम्हारा मसला है किसी तरह भी यह चीजें मेरे बच्चे तक पहुंचाओ वरना मैं खुछ जाकर देयाँगा. नहीं सेफी भाई, इस तरह मामला और बिगड़ जाएगा. मामला काफी गंबीर है तैफी है. अभी से हम्मत हाल रहे हूँ. मैं भी तुमसे कोई बहस नहीं करूँगा. सिर्फ तुम्हें अपना फैसला सुनूँगा.